हेलो दोस्तों, आज है 12 फरवरी 2021 और 12 फरवरी 2021 से जितने भी हरियाणा current affair क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ उनके बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी पढ़ेंगे। लास्ट में आपके लिए क्वेश्चन है, देखते हैं आपकी तैयारी किस लेवल पर पहुंच चुकी है और आप इस current affair की PDF फाइल को डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन पर। क्वेश्चन नंबर वन आपके लिए, हरियाणा के किस जिले ने देश में भारत सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंजर स्कीम में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? तो हरियाणा के किस जिले ने भारत सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंजर स्कीम में प्रथम स्थान प्राप्त किया है पूरे भारत देश में? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, पंचकूला जिले ने भारत सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंजर स्कीम में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। तब इसके बारे में पढ़ लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। पंचकूला जिले ने भारत सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंजर स्कीम में पंचकूला नगर निगम ने देश के 12 शहरों में नागरिक सुरक्षा टोल फ्री नंबर संचालित करने में प्रथम स्थान प्राप्त किया है या प्रथम स्थान अर्जित किया है। दोस्तों अब जिक्र पंचकूला का हुआ तो पंचकूला के बारे में पढ़ लेते हैं ताकि आपका haryana current affair के साथ haryana gk का भी रिवीजन होता रहे। ये रहा सबसे ऊपर टॉप में पंचकूला, इसकी सीमा लगती है अंबाला से, कई अकेले अंबाला जिले से इसकी सीमा लगती है। अब इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट और डिस्कस कर लेते हैं। पंचकूला की स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को। पंचकूला में दो विधानसभा की सीटें हैं, एक है कालका, दूसरी पंचकूला। और पंचकूला के उत्तर और पूर्व में हिमाचल प्रदेश लगता है, दक्षिण में अंबाला और पश्चिम में चंडीगढ़ और पंजाब लगते हैं इसके। एशिया का सबसे बड़ा कैक्टस गार्डन भी पंचकूला में स्थापित है। पिंजौर राजा विराट की राजधानी रह चुका है। पंचकूला का पिंजौर राजा विराट की राजधानी रह चुका है, इसलिए इसको विराटनगर भी कहा जाता है पिंजौर को। और पिंजौर के यादवेंद्र में एक उद्यान है जिसे भारत का, उत्तरी भारत का नंदन वन भी कहा जाता है। और पिंजौर में या पंचकूला में एक फिदाई खां गार्डन है जिसे मुगल गार्डन भी कहते हैं। इसकी स्थापना सोलह सौ इकसठ में फिदाई खां द्वारा की गई थी। मनसा देवी मंदिर है, काली माता का मंदिर है, आमों का मेला लगता है पंचकूला के पिंजौर में जून और जुलाई के महीने में। और पंचकूला में मुख्यालय भी स्थापित है, हरियाणा सिंचाई विभाग का मुख्यालय स्थापित है, HSSC का, एमपीएससी का, एचआर साहित्य का मुख्यालय भी सब स्थापित है पंचकूला जिले में। वन्यजीव अभ्यारण्य के बारे में पढ़ लेते हैं। गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र स्थापित है, रेड जंगल फाउल प्रजनन केंद्र, खोले रेतान वन्यजीव अभ्यारण्य, वीर शिकारगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य स्थापित है पंचकूला में। ये कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी थी जो आपकी एग्जाम में हेल्प करेगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दो है, हाल ही में हरियाणा के किस लोकसभा सांसद का इकहत्तरवां जन्मदिवस मनाया गया है? तो किस लोकसभा सांसद का इकहत्तरवां जन्मदिन मनाया गया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, राव इंद्रजीत सिंह का इकहत्तरवां जन्मदिवस मनाया गया है। तो अब इसके बारे में पढ़ लेते हैं।
राव इंद्रजीत का जन्म 11 फरवरी 1950 को रेवाड़ी में हुआ था और ये वर्तमान में गुरुग्राम लोकसभा से सांसद है वर्तमान में, और ये भाजपा पार्टी से बिलोंग करते हैं। दोस्तों साथ ही साथ पिछली haryana current affair का भी रिवीजन कर लेते हैं। नंबर वन पर है हरियाणा के हिसार जिले में प्रदेश का चौथा आयुर्वेदिक अस्पताल बनाया जाएगा। नंबर दो पर है हरियाणा के सैनिक सोनू अहलावत को केंद्र सरकार ने वीरता पुरस्कार देने की घोषणा की है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर तीन आपके लिए, हरियाणा के किस संस्थान की मदद से देश में पहली बार परागण रहित यानी कि मेल स्टेराइल बेबी कॉर्न मक्का की किस्म विकसित की गई है? तो ये किसकी सहायता से विकसित की गई है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, क्षेत्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान करनाल की सहायता से देश में पहली बार परागण रहित या मेल स्टेराइल बेबी कॉर्न मक्के की किस्म को विकसित किया गया है। अब इसके बारे में जान लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। देश में प्रथम बार मेल स्टेराइल बेबी कॉर्न मक्का बीज बनाने में सफलता मिली है। शोध में सफलता मिली है तो भविष्य में बेबी कॉर्न उत्पादक किसानों को सरकारी अनुसंधान संस्थानों के सहयोग से न्यूनतम दर पर बीज उपलब्ध हो सकेंगे। भारतीय कृषि कृषि अनुसंधान संस्थान पूसा नई दिल्ली और क्षेत्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान करनाल की सहायता से यह शोध किया गया, इनकी सहायता से सफलता मिली है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों अब जिक्र करनाल का हुआ तो करनाल के बारे में पढ़ लेते हैं। तो ये रहा आपका करनाल शहर या जिला, इसके साथ सीमा लगती है ऊपर यमुनानगर में, यहाँ से कुरुक्षेत्र लगता है, कैथल भी लगता है, जींद भी लगता है और पानीपत भी लगता है। यानी कि कुल मिलाकर एक दो तीन चार पाँच और छः जिले की सीमा लगती है करनाल से। करनाल को हरियाणा का पेरिस व हरियाणा का दान कटोरा कहा जाता है। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ की इसकी स्थापना हुई थी। विश्व प्रसिद्ध लिबर्टी जूता उद्योग स्थापित है, उन्नीस सौ उनसठ में स्थापित किया गया था। हरियाणा का पहला साइंस उद्यान भी स्थापित है। हरियाणा ग्रामीण विकास संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ नब्बे में की गई थी। इग्नू क्षेत्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी। सालवन गांव है करनाल में, जिसे मेलों का गांव कहा जाता है। हरियाणा का पहला सैनिक स्कूल उन्नीस सौ इकसठ में करनाल के कुंजपुरा में खोला गया था, स्थापित किया गया था। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान भी है। केंद्रीय मृदा लवण केंद्रीय मृदा लवणता अनुसंधान संस्थान उन्नीस सौ उनहत्तर में बनाया गया था। गेहूं जीन बैंक करनाल में स्थापित है। मधुबन पुलिस प्रशिक्षण स्थान उन्नीस सौ तिहत्तर में स्थापित किया गया था। हरियाणा का डाकघर इनकी हरियाणा का पहला डाकघर पासपोर्ट केंद्र करनाल में स्थापित है। महाराणा प्रताप बागवानी विश्वविद्यालय स्थापित है करनाल के अंजनी थली में। हरियाणा में बैटरी से चलने वाली बसों का सबसे पहले ट्रायल करनाल में किया गया था। और दरगाह कलंदर शाह अटल पार्क स्थापित है। सीतामाई मंदिर, अदिति मंदिर, गुरुद्वारा शीशगंज तरावंडी में स्थापित है। और सोलह सौ बत्तीस में शाहजहां के शासनकाल में फिरोज खां द्वारा निर्मित मामा भांजा मुगल सराय करनाल के घरौंडा में स्थापित है। और सैयद मोहम्मद उर्फ मीरा साहब का मकबरा भी स्थापित है करनाल में। कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी थी करनाल के बारे में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा बिजली निगम का नया चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो हरियाणा बिजली निगम का नया चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, पी के दास को हरियाणा बिजली वितरण निगम का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। और इससे पहले शत्रुजीत चेयरमैन थे, लेकिन अब पी के दास है। अब इसके बारे में पढ़ लेते हैं दोस्तों। बिजली का जिक्र हुआ तो बिजली के इतिहास के बारे में जान लेते हैं, हरियाणा की बिजली के इतिहास या इलेक्ट्रिसिटी के बारे में। हरियाणा विद्युत बोर्ड की स्थापना की गई थी 3 मई उन्नीस सौ सड़सठ को चंडीगढ़ में। हरियाणा 29 नवंबर उन्नीस सौ सत्तर में प्रदेश, हरियाणा प्रदेश भारत देश का एक ऐसा पहला राज्य बन गया था जिसने सबसे पहले अपने गांव में बिजली पहुंचाई थी और तब मुख्यमंत्री थे बंसीलाल। हरियाणा विद्युत विनियामक आयोग की स्थापना की गई थी 17 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे को। और हरियाणा राज्य में बिजली के सफलतापूर्व वितरण के लिए मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे में दो विद्युत वितरण कंपनियां गठन की गई थी, जिसे कहते हैं उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम और दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर पाँच आपके लिए, हरियाणा की किस साउथ रेंज पुलिस रेंज में पहला साइबर थाना खुला है? तो हरियाणा की किस साउथ पुलिस रेंज में पहला साइबर थाना खुला है? तो राइट आंसर होगा option B, Rewari police range में पहला साइबर थाना खोला गया है। तो पढ़ लेते हैं इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। देश तेजी से बढ़ते साइबर ठगी के मामलों को रोकने के लिए साउथ रेवाड़ी रेंज में अलग से साइबर पुलिस थाना खुल खुल गया है। पुलिस लाइन में बनाए गए इस थाने में साइबर ठगी से संबंधित चार जिलों का कार्य होगा, इनकी चार जिलों को इसके अंडर लिया गया है। रेवाड़ी के अलावा रेंज में पड़ने वाले पलवल, नूह और महेंद्रगढ़ इस रेंज के अंदर काम करेंगे, लेकिन रेवाड़ी के में पुलिस रेंज के अंदर सिरसा भी आता है, लेकिन इन ये जो पुलिस साइबर थाना खोला गया ये पलवल, नूह और महेंद्रगढ़ और रेवाड़ी चार जिलों के लिए कार्य करेगा। और 10 फरवरी को आई आईजी विकास अरोड़ा ने साइबर थाना की शुभारंभ या रिबन काटा है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर छः है, हरियाणा में ओलंपिक खेलने वाले खिलाड़ियों को कितने रुपए एडवांस में खेल की तैयारी करने के लिए दिए जाएंगे? तो कितने रुपए देने की घोषणा की है हरियाणा सरकार ने? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी कि पाँच लाख रुपए दिए जाएंगे। इसका बता देता हूँ आपको सीधे सीधे, मान लो कोई भी व्यक्ति या कोई भी खिलाड़ी कोई भी खिलाड़ी ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर कर लेता है तो उसे कुछ सहायता चाहिए, जैसे उसे खाने पीने के लिए या भी कोई भी उपकरण चाहिए जो भी तैयारी के लिए, तो उसके लिए हरियाणा सरकार उसे पाँच लाख रुपए देगी। अगर कोई भी खिलाड़ी ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करता है और बाद में जो खर्च उठता है उसके लिए पाँच लाख रुपए देगी हरियाणा सरकार। दोस्तों पिछले haryana current affair का रिवीजन कर लेते हैं। सात सामूहिक रेडियो स्टेशन स्थापित करने वाला हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय देश का पहला कृषि विश्वविद्यालय बन गया है। नंबर दो पर है, हरियाणा सरकार ने युवा साहित्य पुरस्कार शुरू करने की घोषणा की है। यानी कि युवाओं को ज़्यादा से ज़्यादा साहित्य से जोड़ने के लिए हरियाणा सरकार ने युवा साहित्य पुरस्कार शुरू करने की घोषणा की है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सात है, हरियाणा में हैपट द्वारा गोदाम बनाने के लिए नाबार्ड ने कितने रुपए देने की घोषणा की है? इनकी हरियाणा में हरियाणा में हैपट नए गोदाम बनाने जा रहा है, जिसके लिए नाबार्ड हैपड को रुपये देगा, तो कितने रुपए देने की घोषणा की है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी कि एक सौ तेरह पॉइंट जीरो तीन करोड़ रुपए देगा नाबार्ड हैपड को। तो इसके बारे में पढ़ लेते हैं। हैपड द्वारा राज्य के आठ जिलों में सोलह स्थानों पर दो लाख दो पॉइंट सात दो लाख मीट्रिक टन क्षमता वाले गोदामों को निर्माण किया जाएगा। इसके लिए राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड एक सौ तेरह पॉइंट जीरो तीन करोड़ रुपए देने ऋण देने की गारंटी दे चुका है। दोस्तों हैपड के बारे में जान लेते हैं। हैपड की फुल फॉर्म है Haryana state corporate cooperative supply and marketing federation limited और हिंदी में कहते हैं हरियाणा राज्य सहकारी आपूर्ति विपणन संघ लिमिटेड। इसकी स्थापना हुई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे को और इसका चेयरमैन है वर्तमान में कैलाश भगत, ये भी आपको याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों दोस्तों यहाँ पर छियासठ आएगा मेरे ख्याल से, आप प्लीज़ कन्फर्म करके बताना। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को इसकी स्थापना हुई थी, सॉरी एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों नाबार्ड के जिक्र हो तो नाबार्ड के बारे में पढ़ लेते हैं। नाबार्ड की स्थापना हुई थी बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को, हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में और वर्तमान में चेयरमैन अध्यक्ष है गोविंदा राजुलू चिंटेला। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ आपके लिए। हरियाणा की किस यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिक को जूनियर साइंटिफिक अवार्ड 2020 मिला है? तो हरियाणा की किस यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिक को जूनियर साइंटिस्ट अवार्ड 2020 मिला है? तो मिला है C C S H A U, इनकी चौधरी चरण सिंह हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हिसार के साइंटि साइंटिस्ट को जूनियर साइंटिस्ट अवार्ड 2020 मिला है। चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विद्यालय के वानिकी विभाग के सहायक वैज्ञानिक डॉक्टर पवन कुमार पुनिया को जूनियर साइंटिफिक साइंटिस्ट अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। डॉक्टर पवन को यह अवार्ड राष्ट्रीय पर्यावरण विज्ञान अकादमी एवं भारतीय कृषि सांख्यिकी अनुसंधान संस्थान के सहयोग से नई दिल्ली में दिया गया है। और ये चौधरी चरण यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई थी दो फरवरी उन्नीस सौ सत्तर को और ये हिसार में स्थापित है और इसका वर्तमान में वाइस चांसलर है समर सिंह, डॉक्टर समर सिंह। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पर। हरियाणा के एनसीआर क्षेत्र में किस राज्य के ऑटो एवं टैक्सियों को टैक्स फ्री किया है? तो हरियाणा सरकार ने एनसीआर क्षेत्र में किन राज्यों के ऑटो और टैक्सियों को टैक्स फ्री कर दिया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, इनकी दिल्ली, उत्तर प्रदेश और राजस्थान, इन सभी के ऑटो और टैक्सियों के को टैक्स फ्री कर दिया है, क्योंकि जब भी इन्हें इन दिल्ली, उत्तर प्रदेश और राजस्थान की कोई भी ऑटो या टैक्सियाँ हरियाणा में प्रवेश करती थी तो उन्हें सीमा शुल्क देना पड़ता था, लेकिन अब इन्हें सीमा शुल्क से फ्री कर दिया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दस है। हरियाणा में कहाँ पर देश का पहला न्याय न्याय सेवा केंद्र स्थापित किया गया है? तो हरियाणा में कहाँ पर देश का पहला न्याय सेवा केंद्र स्थापित किया गया है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, चंडीगढ़ में देश का पहला न्याय सेवा केंद्र स्थापित किया गया है। तो पढ़ लेते हैं क्या।
चंडीगढ़ के बुडेल जेल में महिला कैदियों को न्याय प्रदान करने के साथ साथ संरक्षण के लिए राज्य कानून सेवा प्राधिकरण चंडीगढ़ द्वारा देश के पहले न्याय सेवा केंद्र की स्थापना की गई है। बुडेल जेल में प्राधिकरण के चेयरमैन एवं पंजाब एंड हरियाणा के जस्टिस जसवंत सिंह ने इस सेवा केंद्र का उद्घाटन किया है। जस्टिस जसवंत ने कहा है कि न्याय सेवा केंद्र के माध्यम से न सिर्फ महिला कैदियों के अधिकारों का संरक्षण किया जाएगा, बल्कि उनकी संतान के बौद्धिक एवं शारीरिक विकास के लिए मिलने वाले लाभ भी प्रदान किए जाएंगे। दोस्तों अब जिक्र चंडीगढ़ का हुआ तो यह हरियाणा की राजधानी, तो इसके बारे में पढ़ लेते हैं। चंडी मंदिर के नाम पर इसका चंडीगढ़ नाम पड़ा था। इसके राजधानी क्षेत्र में आता है मोहाली, पंचकूला और जीरकपुर इसके राजधानी क्षेत्र में आते हैं। और चंडीगढ़ में एक लोकसभा की सीट है जहां से वर्तमान में श्रीमती किरण रेण वहां से वर्तमान में सांसद है। और चंडीगढ़ शहर के शिल्पकार है ली कार्बोजियर, और जब यह चंडीगढ़ शहर बना तब प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों अब अगर रिवीजन टाइप हमने जो क्वेश्चन पढ़े उनका फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपको क्वेश्चन अच्छी तरह से याद रह सके। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस जिले ने देश में भारत सफाई मित्र सुरक्षा चैलेंजर स्कीम में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? तो यह प्राप्त किया पंचकूला जिले ने। नंबर दो पर है, हाल ही में हरियाणा के किस लोकसभा सांसद का इकहत्तरवां जन्मदिवस मनाया गया है? तो मनाया गया राव इंद्रजीत, ये सांसद है गुरुग्राम से वर्तमान में। क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा के किस संस्थान की मदद से देश में पहली बार परागण रहित या मेल सेटराइल बेबीकॉर्न मक्के की किस्म को विकसित किया गया? तो क्षेत्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान करनाल की सहायता से। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा बिजली निगम का नया चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो नियुक्त किया गया पी के दास को। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा की किस साउथ पुलिस रेंज में पहला साइबर थाना खुला है? तो यह खुला है रेवाड़ी में, उसके अंडर चार जिले आएंगे, इनके एक रेवाड़ी हो गया, पलवल हो गया, मेवात हो गया आपको, क्योंकि ये इसी के अंडर इस साइबर थाना इन चार जिलों में काम करेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छः है, हरियाणा में ओलंपिक खेलने वाले खिलाड़ियों को कितने रुपए एडवांस में खेल की तैयारी करने के लिए दिए जाएंगे? तो दिए जाएंगे पाँच लाख रुपए, ताकि वो अच्छी से तैयारी कर सके और ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीत सके। क्वेश्चन नंबर सात है, हरियाणा में हैपट द्वारा गोदाम बनाने के लिए नाबार्ड ने कितने रुपए देने की घोषणा की है? तो एक सौ तेरह पॉइंट जीरो तीन करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ, हरियाणा की किस यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिक को जूनियर साइंटिस्ट अवार्ड 2020 मिला? तो मिला चौधरी चरण सिंह हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के डॉक्टर पवन कुमार को। क्वेश्चन नंबर नौ है, हरियाणा के एनसीआर क्षेत्र में किस राज्य के ऑटो और टैक्सियों को टैक्स फ्री कर दिया है? तो दिल्ली, उत्तर प्रदेश और राजस्थान के ऑटो और टैक्सियों को टैक्स फ्री कर दिया है। क्वेश्चन नंबर दस है, हरियाणा में कहाँ पर देश का पहला न्याय सेवा केंद्र स्थापित किया जाएगा? तो यह किया जाएगा चंडीगढ़ की बुडेल जेल में।
चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में भारतीय गेहूं एवं जौ अनुसंधान संस्थान करनाल का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया? तो उसका बहुत से बच्चों ने राइट आंसर दिया, थैंक यू सो मच उनका आंसर देने के लिए। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, छप्पनवां स्थापना दिवस मनाया गया और उसकी स्थापना हुई थी 9 फरवरी 1965 में करनाल में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर यू, देखते हैं आपके लिए आपकी तैयारी किस लेवल पर पहुंच चुकी है। और दोस्तों मैं आपके लिए आपको एक चीज़ बताने जा रहा हूं, मैं आपसे एक चीज़ पूछने जा रहा हूं। आप जिस भी ज़िले से बिलोंग करते हैं, आपको आज के लिए दो क्वेश्चन है। आपको जिस भी ज़िले से आप बिलोंग करते हैं, सबसे पहले आपको बताना है कि आपके ज़िले की सीमा किस किस यानी कि कितने ज़िलों के साथ लगती है, किस राज्य के साथ लगती है। तो प्लीज़ कमेंट करना, आप जिस भी ज़िले से करते हैं उसकी सीमा किस ज़िले के साथ और किस राज्य के साथ लगती है। तो आज के लिए क्वेश्चन आपका, हरियाणा राज्य की किस शुगर मिल को राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? अगर आपको इसका आंसर पता तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, क्योंकि अगर हम किसी भी चीज़ को लिख कर देखते हो तो हमें लंबे समय तक याद रहती है और उसका फायदा हमें ही एग्जाम में मिलता है। तो प्लीज़ कमेंट जरूर करना और अपने ज़िले की सीमा जरूर बताना, कितने ज़िलों के साथ लगती है, कितने राज्य के साथ लगती है। तो थैंक यू सो मच आपका वीडियो देखने के लिए।